नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWsBharat और मैं हूं आपके साथ ज्योति अरोड़ा। वक्त हो गया है मॉर्निंग news का, तो आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला।
रायसेन में श्री बलराम जन्मोत्सव समिति रायसेन एवं किरार धाकड़ समाज की बैठक आज यानी सत्रह अक्टूबर को सुबह ग्यारह बजे से टपरा पठारी भोलेनाथ दरबार मंदिर में रखी गई है। बता दें कि बैठक में बलराम जन्मोत्सव यात्रा का लेखा जोखा हिसाब भी रखा जाएगा, साथ ही समिति गठित भी की जाएगी। मध्य प्रदेश राज्य कर्मचारी संघ आज यानी सत्रह अक्टूबर को राजधानी भोपाल के तुलसी नगर स्थित अंबेडकर पार्क में एक बड़ा धरना प्रदर्शन होगा। बता दें कि जिसमें सैकड़ों कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर एक मंच पर इकट्ठा होंगे और धरना प्रदर्शन करेंगे। विकासखंड स्तरीय महिला खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन आज यानी सत्रह अक्टूबर को प्रातः नौ बजे से रायगढ़ स्टेडियम बोईर दादर रायगढ़ में होगा। बता दें कि प्रतियोगिता में दो आयु वर्ग शून्य से अठारह वर्ष एवं अठारह से पैंतीस वर्ष तक के खिलाड़ी सम्मिलित हो सकेंगे, जिसमें खो खो, हॉकी, वॉलीबॉल आदि खेलों को सम्मिलित किया गया है। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने आज यानी सत्रह अक्टूबर को महर्षि वाल्मीकि जयंती को धूमधाम से मनाने का फैसला किया है। बता दें कि इस दिन को विशेष रूप से धार्मिक और सांस्कृतिक कार्यक्रमों के माध्यम से मनाया जाएगा। पश्चिम बंगाल संयुक्त प्रवेश परीक्षा बोर्ड आज यानी सत्रह अक्टूबर को J E L E T counselling दो हज़ार चौबीस राउंड दो के लिए सीट आवंटन परिणाम की घोषणा करेगा। बता दें कि जिन उम्मीदवारों ने संयुक्त प्रवेश लेटरल इंजीनियरिंग टेस्ट काउंसलिंग प्रक्रिया के लिए पंजीकरण किया है, वे आधिकारिक website W B J E E B dot N I C dot in पर जा सकते हैं। जेलेट सीट आवंटन परिणाम जारी होने के बाद उसकी जांच कर सकते हैं। आज यानी सत्रह अक्टूबर को महर्षि वाल्मीकि जयंती के अवसर पर प्रदेश सरकार ने अवकाश की घोषणा की है। बता दें कि योगी सरकार आज धूमधाम से वाल्मीकि जयंती मनाएगी। इस दौरान कई भव्य कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। उत्तराखंड की सांस्कृतिक नगरी अल्मोड़ा में तीन दिन का लिटरेचर फेस्टिवल आज यानी सत्रह अक्टूबर से शुरू हो रहा है। बता दें कि इस बार सत्रह अक्टूबर से लेकर उन्नीस अक्टूबर तक कार्यक्रम होंगे। इस बार लिट फेस्ट में तीस से अधिक सत्र होंगे और उत्तराखंड के साथ देश भर के प्रख्यात लेखक, पर्यावरणविद और इतिहासकार इसमें शामिल होंगे। दीपावली पर्व को लेकर बिजली विभाग के द्वारा लगातार मेंटेनेंस का काम किया जा रहा है। बता दें कि आज यानी सत्रह अक्टूबर को सीकर शहर में भैरूपुरा जी एस एस के मेंटेनेंस का काम किया जाएगा। इस संबंध में बिजली विभाग के द्वारा सूचना जारी की गई है। रेलवे के अनुसार आज से बीस अक्टूबर तक दुर्ग से चलने वाली एक पाँच एक छह शून्य दुर्ग छपरा सारनाथ एक्सप्रेस परिवर्तित मार्ग वाया मानिकपुर प्रयागराज छिवकी वाराणसी जौनपुर औड़िहार मार्ग होकर चलेगी। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार अब मौसम शुष्क रहेगा। आज सत्रह अक्टूबर को आंशिक रूप से बादल छाए रहने की संभावना है। बता दें कि दिसंबर माह में राजस्थान में सर्दी अपने तेवर दिखाना शुरू कर देगी।
वक्त हो गया है आज के इतिहास का, तो आइए निगाह डाल लेते हैं आज के इतिहास पर।
आज ही के दिन उन्नीस सौ सत्रह में प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन ने पहली बार जर्मनी पर हवाई हमले किए थे। आज ही के दिन उन्नीस सौ तैंतीस में प्रसिद्ध वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन नाजी जर्मनी से अमेरिका चले गए। आज ही के दिन उन्नीस सौ पचपन में हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री स्मिता पाटिल कका का जन्म हुआ था। आज ही के दिन उन्नीस सौ उन्यासी में मदर टेरेसा को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। आज ही के दिन दो हज़ार अठारह में प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायक अरुण भादुड़ी का निधन हुआ था।
मॉर्निंग news में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए CNEWSBHARAT.